आपकी स्किन पर नेचुरल फैट की एक पतली सी लेयर होती है जो आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करती है और स्किन को ड्राई होने से बचाती है। आपकी स्किन पर अगर नेचुरल ऑयल्स कम होने लगे तो स्किन ड्राई होने लगेगी और अगर स्किन आपकी रूखी या ड्राई होने लगे तो उसकी वजह से आपकी स्किन पर खुजली होने लगती है, स्किन आपकी फटने लगती है और बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम्स जैसे कि एक्जिमा या सोरियासिस हो सकता है। ऐसे में आपको अपनी स्किन की देखभाल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही skin care tips के बारे में बात करेंगे जिसको अपनाकर आप अपनी स्किन को ड्राई होने से बचा सकते हैं और बहुत सारी प्रॉब्लम से भी बच सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। First, hydration. देखिए, आपकी स्किन को हाइड्रेट रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर स्किन पर हाइड्रेशन की कमी होती है तो स्किन आपकी रूखी होती चली जाती है, त्वचा पर बहुत ज़्यादा ड्राइनेस आ जाती है। उसके लिए आपको यूज़ करना है मॉइस्चराइज़र। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि आप मॉइस्चराइज़र को कैसे चूज़ करेंगे और मॉइस्चराइज़र का यूज़ कैसे करेंगे। तो आते हैं पहले सवाल की ओर कि आप मॉइस्चराइज़र का चयन कैसे करेंगे कि कौन सा मॉइस्चराइज़र आपके लिए सही है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, बहुत ज़्यादा रूखी है तो आपको ऑयल वाला मॉइस्चराइज़र यूज़ करना है, यानी कि थोड़ा चिपचिपा मॉइस्चराइज़र आपको यूज़ करना है। लेकिन अगर आपकी स्किन नॉर्मल है या ऑयली है तो आप ऑयल फ्री मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करें। अब मॉइस्चराइज़र आपको लगाना कब है? बहुत सारे लोग दिन में किसी भी समय मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल कर लेते हैं जिससे उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिल पाता। मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल आपने तब करना है जब आपकी स्किन थोड़ी सी वेट हो, उस पर थोड़ी सी नमी हो, यानी कि जैसे कि आप नहा के आते हैं, आप अपनी स्किन को तौलिए से पोंछिए हल्के हल्के हाथों से, और स्किन पर जब थोड़ी सी नमी हो तो उसके ऊपर आप मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल कर लीजिए, ताकि जो आपका मॉइस्चराइज़र है वो उस नमी को वहीं पर ही लॉक कर दे और लंबे समय तक आपको मॉइस्चराइज़र का जो फायदा है वो मिलता रहे। सेकंड, नहाते वक्त स्किन का ध्यान कैसे रखें? देखिए क्या होता है, नहाते वक्त खास करके सर्दियों के मौसम में ज़्यादा गर्म पानी का हम इस्तेमाल करते हैं और यही ज़्यादा गर्म पानी आपके स्किन की नमी को, आपके स्किन के मॉइस्चर को छीन लेता है। दूसरा क्या है, जब हम ज़्यादा देर तक नहाते हैं तो वो भी आपकी स्किन की नमी को छीन लेता है। इसलिए आपने दो चीज़ों का ध्यान रखना है। पहली बात, ज़्यादा गर्म पानी का इस्तेमाल नहीं करना और दूसरी बात, ज़्यादा देर तक नहीं नहाना। इसके अलावा आप नहाते वक्त ऑलिव ऑयल या फिर कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपनी बॉडी की मसाज कर सकते हैं, या फिर आप ऑलिव ऑयल या कोकोनट ऑयल को अपने नहाने वाले पानी में कुछ बूंदें डाल सकते हैं ताकि आपकी स्किन की नमी बरकरार रहे और आपकी स्किन ड्राई होने से बच जाए। Third, body cleaning. ज़्यादातर लोग जब अपनी बॉडी को साफ करने के लिए साबुन या बॉडी वॉश का इस्तेमाल करते हैं तो उसके लिए भी उनको बहुत सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि ये दोनों आपकी स्किन को ड्राई कर सकते हैं।
साबुन का इस्तेमाल तो आपने बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि साबुन आपकी स्किन को ड्राई बना देता है। अगर आप साबुन का इस्तेमाल करना भी चाहते हैं तो ऐसा साबुन इस्तेमाल कीजिए जिसकी मेकिंग में ग्लिसरीन यूज हुआ हुआ हो। अगर आप साबुन का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप ग्लिसरीन बेस्ड सोप ही इस्तेमाल कीजिए। वहीं अगर आप बॉडी वॉश यूज़ करना चाहते हैं तो आपका बॉडी वॉश ऐसा होना चाहिए जिसके अंदर से बहुत ज़्यादा फ्रेग्रेंस ना आ रही हो, या फिर उसके अंदर अल्कोहल ना हो, उसके अंदर केमिकल्स ना हो, क्योंकि ये सभी चीज़ें आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा ड्राई बना देती हैं। Fourth, bath sponges. ज़्यादातर लोग अपनी बॉडी को क्लीन करने के लिए बाथ स्पॉन्जेस का इस्तेमाल करते हैं, लूफा का इस्तेमाल करते हैं, वॉश क्लोथ्स का इस्तेमाल करते हैं या फिर स्क्रबर्स का इस्तेमाल करते हैं। ये सभी चीज़ें आपकी स्किन को इरिटेट कर देती है। जब आप बहुत ज़्यादा रगड़ रगड़ के अपनी बॉडी को साफ करते हैं तो आपकी स्किन रूखी हो जाती है, आपकी स्किन पर इरिटेशन होती है और ये बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम्स को जन्म देती है। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है या फिर अगर आपकी स्किन नॉर्मल भी है तो भी आपको बहुत ज़्यादा इन सब चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना है। Use of heaters. देखिए, सर्दियों के इस मौसम में ज़्यादातर घरों में हीटर्स का इस्तेमाल होता ही है, चाहे वो ऑयल हीटर हो चाहे वो आपका नॉर्मल हीटर हो। अगर आप हीटर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये आपकी स्किन की नमी को कम करेगा ही, आपकी स्किन की मॉइस्चराइजेशन को छीन लेगा, आपकी स्किन को ड्राई बना देगा। इसलिए आप हीटर्स का इस्तेमाल कम से कम करें। इसकी जगह पर आप ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपके एनवायरनमेंट में एक नमी बना के रखेगा और आपकी स्किन को भी नॉर्मल रखेगा। Sixth, body clothes. देखिए, जब आप कपड़े खरीदने जाते हैं तो आप खास करके इस चीज़ का ध्यान रखें कि जिस कपड़े को पहनने से आपकी स्किन पर अनइजीनेस महसूस हो रही है, आपकी स्किन पर इरिटेशन महसूस हो रही है, आपको स्किन पर खुजली महसूस हो रही है, तो उस कपड़े को आप बिल्कुल ना खरीदें, क्योंकि ये आपके लिए अच्छी नहीं है। इससे आपकी स्किन सेंसिटिव हो जाएगी, आपकी स्किन पर खुजली होने लगेगी और ये बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम्स को न्योता देगी। कपड़े आप वही पहने जिसको पहनकर आप कंफर्टेबल महसूस करें। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको गर्म कपड़े पहनने के बाद स्किन पर रेडनेस हो जाती है, स्किन पर इन्फ्लेमेशन हो जाती है, तो वो लोग सबसे पहले नीचे कॉटन क्लोथ्स पहने, उसके ऊपर वो गर्म कपड़े पहने, ताकि स्किन पर किसी भी तरीके की कोई इरिटेशन ना हो और स्किन को ड्राई होने से बचाया जा सके। सेवेंथ, मेटाबॉलिक और हार्मोनल डिजीजेस। देखिए, बहुत सारी मेटाबॉलिक और हार्मोनल डिजीजेस ऐसी हैं जो आपकी स्किन पर नेगेटिव इम्पैक्ट डालती हैं, जैसे कि डायबिटीज, जैसे कि हाइपोथायरॉयडिज्म। इन दोनों डिजीजेस की वजह से आपकी स्किन बेजान होने लगती है, स्किन पर उम्र से पहले रिंकल्स आने लगते हैं, स्किन ड्राई होने लगती है और बहुत सारी स्किन डिजीजेस आपको हो सकती है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि अगर आप इनमें से किसी भी डिजीज से सफ़र कर रहे हैं तो आप समय रहते उसका इलाज लें।
आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है किसी भी प्रॉब्लम से रिलेटेड तो आप उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। और अगर आप मुझसे कंसल्टेशन बुक कराना चाहते हैं तो वीडियो में फ्लैश हो रहे नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर कर आप मुझसे कंसल्टेशन बुक करा सकते हैं। नमस्कार।